N T A U G C NET यानी Nimi G net, all 10 unit study notes, all 10 unit ad free videos, 2012 से लेकर 2020 तक all shift question paper first and second with answer key, topic wise question paper Hindi English, most repeated question videos और notes. Download it on Google Play Store.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi ji net पर। दोस्तों आज हम आपको ऐसे क्वेश्चन दिखाने वाले हैं जो सन 2008 से लेकर जून 2019 तक आए हैं और काफ़ी बार तो ऐसा होता है दोस्तों इन क्वेश्चन में बिल्कुल डिट्टो कॉपी स्टेटमेंट होते हैं और उनके जो ऑप्शन होते हैं वो भी बिल्कुल सेम होते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों। और मैं बार बार आपको कहता हूँ कि ugc net के अंदर हमेशा क्वेश्चन रिपीट होते हैं। अगर उन क्वेश्चन को हम अच्छे से देख लेते हैं तो बिल्कुल आसानी से हम एग्ज़ाम कर सकते हैं और अपना नेट प्लस में जेआरएफ बिल्कुल आसानी से हो सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो बार बार रिपीट हुए। ये देखिए, ये जून 2008 का क्वेश्चन पेपर है। इसके अंदर ये क्वेश्चन देखिए, अगर एक वस्तु को 11% की हानि से एक सौ अठहत्तर रुपये में बेचा गया है तो उसे 11% लाभ पाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा। यहाँ से देखिए ये क्या कह रहा है, इसे समझने की कोशिश कीजिए। कोई वस्तु है उसे हम 11% हानि पे एक सौ अठहत्तर रुपये में बेचते हैं, उसी वस्तु पर अगर हमें 11% का लाभ चाहिए तो उसे कितने रुपए में बेचना होगा, ये यहाँ पे बात कह रहा है। अब यही क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों दोबारा कब आया है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा 26 जून 2019 मॉर्निंग का पेपर है। इसके अंदर ये क्वेश्चन देख सकते हैं 25। इसमें कहा है a person insure 10% loss by selling a watch for rate 1800 रुपये। यानी कि एक व्यक्ति है जो 10% हानि पर किसी वस्तु को यानी कि वॉच को 1800 रुपये में बेचता है।
At what price should the watch be sold to earn ten percent profit, यानी कि उसी वॉच को 10% लाभ कमाने के लिए कितने रुपए में बेचना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों के दोनों जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन और ये क्वेश्चन सेम है। और इसी तरह का क्वेश्चन दोबारा फिर आया था जो 26 जून 2019 इवनिंग की जो शिफ्ट थी उसमें दोबारा फिर ये क्वेश्चन आया, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि ये तीनों के तीनों क्वेश्चन किस तरह से हम करेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन करने से पहले सबसे पहले हमें इनका फॉर्मूला पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इन दो फॉर्मूले से हमारा ये क्वेश्चन निकलेगा। अब देखिए हानि होने पर क्रय मूल्य, अब देखिए यहाँ पे ये क्या कह रहा है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बेचने की बात कर रहा है, ये इसने चीज़ बेची है तो अब लाभ कमाने के ये, अब देखिए 11% लाभ कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा, यानी कि यहाँ पे हमें विक्रय मूल्य पता करना, तो इससे पहले हमें क्रय मूल्य पता होना चाहिए कि वो वस्तु कितने रुपए में उसने खरीदी है, वो हमें पता होना चाहिए। ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला है वो यहाँ पे ये दिया हुआ है दोस्तों, हानि होने पर क्रय मूल्य। क्रय मूल्य वो होता है दोस्तों जिस कीमत पर हम कोई वस्तु खरीदते हैं, और विक्रय मूल्य वो होता है जिस कीमत पर हम कोई वस्तु बेचते हैं। अब देखिए हानि होने पर क्रय मूल्य क्या होगा, विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में हानि प्रतिशत। अब इसके अंदर ये देखते हैं कि ये जो पूरा का पूरा फॉर्मूला है इसके अंदर कहाँ पे किस तरीके से बैठता है। अब देखिए इसके अंदर विक्रय मूल्य क्या होगा, एक सौ अठहत्तर रुपये होगा, और हानि प्रतिशत क्या होगी हमारी, 11% होगी। तो अब इसका हम क्रय मूल्य निकालते हैं, हानि होने पर क्रय मूल्य। अब क्रय मूल्य को हम यहाँ पे के लिख देते हैं, यहाँ पे क्रय मूल्य हमने के लिख दिया। ये क्या होगा दोस्तों, ये होगा हमारा विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हानि प्रतिशत है वो लिख देते हैं। हानि प्रतिशत कितना अपना यहाँ पे 11% है। तो अब इसमें पूरा का पूरा लिखते हैं, इसमें विक्रय मूल्य कितना है, एक सौ अठहत्तर गुना में 100 बटे में 100 माइनस में 11। अब ये देखिए 178 को जब 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, हमारे पास ये आ जाएगा 178 और लास्ट में दो जीरो लग जाएगी। और फिर नीचे क्या होगा, 100 में से जब हम 11 माइनस करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों, हमारे पास 89 यहाँ पे आ जाएगा। जब हम 17,800 को इसको 89 से कट करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा 200 यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए 200 हमारे पास क्या है, ये है हमारा क्रय मूल्य है दोस्तों, जिस कीमत पे हमने चीज़ खरीदी है वो है। अब आगे हमें क्या निकालना है, अब 11% लाभ कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा, अब हमें इसका विक्रय मूल्य निकालना है, यानी कि सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। और ये जो अभी हमने 200 निकाला ये है कॉस्ट प्राइस है हमारी।
ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप ध्यान में रख लेना, हमने जो कॉस्ट प्राइस है वो कितनी निकालनी है, निकाली है दो सौ रुपये निकाली है। और दो सौ रुपये निकालने का जो फॉर्मूला ये है, और ये फॉर्मूला मैंने आपको पीछे भी दिखाया था, वहाँ से आप नोट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पे कॉस्ट प्राइस निकाल ली, यानी कि सीपी निकालनी। अब हम सेलिंग प्राइस निकालेंगे, एसपी निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, अब देखिए इसका जो फॉर्मूला है दोस्तों, इसका फॉर्मूला ये है, लाभ होने पर विक्रय मूल्य क्या होगा। इसका जो फॉर्मूला है क्रय मूल्य इंटू में वन प्लस में लाभ प्रतिशत बटे में सौ। अब देखिए ये इसके अंदर हम रख के देखते हैं। अब देखिए जो एसपी है हमारा, सेलिंग प्राइस हमें निकालना है। सेलिंग प्राइस क्या होगा दोस्तों, ये था हमारा कॉस्ट प्राइस सीपी। अब देखिए सेलिंग यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये हो गया विक्रय मूल्य और ये हो गया हमारा क्रय मूल्य। अब देखिए अब इंटू में वन परसेंट में जो लाभ है हमारा, प्रॉफिट है, प्रॉफिट प्रतिशत बटे में सौ, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। अब देखिए इसको हम किस तरह से करेंगे, एक मिनट ये थोड़ा छोटा लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे। अब देखिए इसके अंदर हम पूरा का पूरा फॉर्मूले के अंदर पुट करते हैं। अब देखिए जो विक्रय मूल्य वो निकालेंगे तो यहाँ पे क्रय मूल्य लिखेंगे। क्रय मूल्य कितना निकाला था दोस्तों, हमने दो सौ रुपये निकाला था। इंटू में एक जमा में जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट कितना है ग्यारह प्रतिशत है, ग्यारह बटे में यहाँ पे हमने लिख दिया सौ। अब देखिए अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैं थोड़ा इरेज कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए यहाँ पे हम लिख लेते हैं, थोड़ी जगह कम है इसमें। यहाँ पे ये आ गया हमारा 200 इंटू में, अब 100 को इससे मल्टीप्लाई करेंगे एक, एक के साथ तो 100 रहेगा, 100 जमा में 11, यानी कि ये हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 111 बटे में 100। ये दोस्तों इस तरीके से जो जमा करते हैं ये हम सभी को आता है, नॉर्मल चीज़ है, शायद ये मेरे को बताने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल बेसिक चीज़ है। अब देखिए अब आगे क्या होगा दोस्तों, अब ये होगा जैसे कि दो जीरो से दो जीरो हमारी ये कट गई, और जब 111 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 222 हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। और 222 जो है दोस्तों हमारे ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है इसका आंसर। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं दोस्तों। और मेरे को लग रहा है कि शायद आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं इसके अंदर, भाई पता नहीं कैसे करके क्या निकाल दिया। आप, आप सभी केवल और केवल एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे ये जो दो फॉर्मूले हैं आप इनको रट लेना, याद कर, आप इन दोनों को ज़रूर याद रखना क्योंकि इसी के बेस पे हमारा क्वेश्चन निकलेगा। अब देखिए अब हम अगला क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। ये जो क्वेश्चन आया हमारा 26 जून 2019 को आया था, ये क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या कहा है कि एक जो है वॉच है वो 10% हानि पे अठारह सौ रुपये में बेची जाती है।
तो 10% लाभ कमाने के लिए उसे कितने रुपए में बेचा जाएगा। तो सबसे पहले हमें क्या है दोस्तों, इसका क्रय मूल्य पता करना है, यानी कि सीपी हमें पता करना है। अब देखिए इसका वही फॉर्मूला जो मैंने अभी आपको बताया था, यानी कि क्रय मूल्य, क्रय मूल्य किसके इक्वल होगा दोस्तों, इंग्लिश में इसे हम सीपी कहेंगे। ये क्या होगा, हमारा जो विक्रय मूल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हमारा लॉस हुआ है वो, ठीक है। अब विक्रय मूल्य हमारे पास यहाँ पे कितना है, यहाँ पे अठारह सौ रुपये गुना में 100 हमने कर दिया, बटे में क्या होगा, 100 माइनस में लॉस, लॉस कितना था हमारा 10, यानी कि 10 जब 100 में से माइनस करेंगे तो ये क्या आ जाएगा अपने पास 90 हो जाएगा। और जब हम नब, अब देखिए 0 से 0 ही कट गया, नौ दूनी अठारह, टू डबल जीरो दो सौ ये आ गया और एक जीरो ये टोटल यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो हज़ार रुपये आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दो हज़ार रुपये हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है, एस पी है, ठीक है। अब थोड़ा सा एक बार फिर से मैं आपको समझा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। ये देखिए क्रय मूल्य हमें निकालना है, ये देखिए ये हमारा विक्रय मूल्य है, दस प्रतिशत लाभ पर, सॉरी दस प्रतिशत हानि पर किसी वस्तु को अठारह सौ रुपये में बेचा जाता है और जो चीज़ बेची जाती है वो क्या होता है, विक्रय मूल्य होता है। अब आगे देखिए इसमें क्या कहा है, at which price should the watch be sold to earn ten percent profit. अब दस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे किस कीमत पर बेचा जाएगा। अब बेचने से पहले हमारे पास क्रय मूल्य होना चाहिए और सीपी जो है इसका जो फॉर्मूला था वो मैंने पीछे भी बताया है, यानी कि विक्रय मूल्य गुना में सौ बटे में सौ माइनस में जो हमारी हानि हुई है वो। तो ये सारे के सारे फॉर्मूले में जब हम इस क्वेश्चन को रखेंगे तो हमारे पास दो हज़ार आ जाएगा। अब देखिए दो हज़ार हमारा क्या आया है, ये हमारा विक्रय मूल्य यानी कि सेलिंग प्राइस आया है। अब हम आगे इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए अब हमें विक्रय मूल्य निकालना है। विक्रय यानी कि विक्रय को वी से डिनोट कर देते हैं, इसको इंग्लिश में एस पी, ठीक है। अब देखिए अब जो फॉर्मूला था हमारा वो था क्या था, क्रय मूल्य यानी कि सी पी इंटू में वन परसेंट जमा में जो हमारा प्रॉफिट है वो पी बटे में हंड्रेड, ये हमने कर दिया, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर हम पूरा का पूरा रखने की कोशिश करते हैं। क्रय मूल्य कितना था दोस्तों हमारे पास, दो हज़ार रुपये इंटू में वन जमा में प्रॉफिट कितना है टेन परसेंट है बटे में हंड्रेड। अब देखिए अब वही वही काम करेंगे जो पीछे किया था हमने, ये दो हज़ार का दो हज़ार रखेंगे, सौ को जब एक से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास, सौ ही आएगा। सौ में जब दस ऐड करेंगे तो एक सौ दस आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा दोस्तों हमारे पास, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, रुकिए ये एक मिनट, यहाँ पे लिख देते हैं, थोड़ी जगह की प्रॉब्लम है। गुना में यहाँ पे एक सौ दस बटे में यहाँ पे हमारे पास सौ, दो जीरो से हमारी ये दो जीरो कट गई। अब देखिए
अब 20 को जब हम 110 से गुना करेंगे तो ये क्या आ जाएगा दोस्तों, हमारे पास बाईस सौ रुपये आ जाएगा। और जो बाईस सौ जो आंसर है दोस्तों ये हमारा ऑप्शन नंबर थ्री के अंदर दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह से इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। हाँ मैं मानता हूँ थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर है ये, लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे तो ऐसी बात भी नहीं है कि ये आ नहीं सकता। अगर किसी दोस्त को ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो प्लीज़ आप इसको, इस वीडियो को आप दोबारा देखना, और किसी भी तरह की अगर दिक्कत हो तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है दोस्तों ये भी हमारा इसी तरह का क्वेश्चन है, ये आप करके देखना, अगर कोई प्रॉब्लम आए तो हमें बताना। अब देखिए दोस्तों हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो हमारा लॉस एंड प्रॉफिट से बिल्कुल अलग है। ये है हमारा जो टाइम एंड डिस्टेंस है उससे क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन भी हमारे आए हैं। अब देखिए इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है, Two cyclist start from the same place in opposite direction, यानी कि दो साइकिल वाले हैं वो अपोजिट डायरेक्शन के अंदर जा रहे हैं। One goes toward north at nine kilometre per hour, एक बंदा है वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है नौ किलोमीटर प्रति हावर की स्पीड से, और जो दूसरा जो बंदा है other goes toward south दस किलोमीटर पर हावर की स्पीड से। अब देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ बिल्कुल आसान भाषा में। देखिए ये एक पॉइंट है हमारे पास, यहाँ पे दो साइकिल वाले हैं। अब एक क्या कर रहा है कि वो नॉर्थ की तरफ जा रहा है और जो दूसरा है वो साउथ की तरफ जा रहा है, दोनों के दोनों अलग अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। अब एक बंदा है जो वो है नाइन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है और जो दूसरा है वो दस किलोमीटर की स्पीड से जा रहा है। अब आगे इसने कहा है कि what time will we take to be forty seven point five kilometre apart, यानी कि दोनों एक दूसरे से साढ़े सैंतालीस किलोमीटर दूर जाने में उनको कितना टाइम लगेगा, ये बात ये यहाँ पे पूछ रहा है। अब देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन अगर ऐसे देखा जाए तो काफ़ी डिफिकल्ट है, पता नहीं क्या है, कौन कहाँ पे जा रहा है, समझ में नहीं आ रहा कैसे होगा ये क्वेश्चन, लेकिन अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो हम इसे बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों अब थोड़ी सी कॉमन सेंस लगानी है हमें कि ये जब चलेंगे तो दोनों एक साथ चलेंगे और जो टाइम लगेगा दोनों में बराबर बराबर टाइम लगेगा। अब देखिए यहाँ पे ये साढ़े सैंतालीस साढ़े सैंतालीस की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो इसके लिए अगर हम दोनों को दो घंटे लगाते हैं, मान के चलिए नौ, इसमें भी दो घंटे लगाते हैं और इसमें भी, तो ये क्या हो गया नौ, नौ दूनी अठारह घंटे हो गए, ये क्या हो गया दस दूनी बीस घंटे हो गए, तो ये कितने हो गए दोस्तों, ये अड़तीस घंटे हमारे पास हो गए। तो सबसे पहली बात हमारी क्या आ रही है दोस्तों, वो या तो ए ऑप्शन होगा या फिर हमारा चार ऑप्शन यानी कि फोर्थ ऑप्शन होगा, इन दोनों ऑप्शन में से एक होना चाहिए। अब अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसके अंदर हम ये दोनों के दोनों यूज़ करके देखेंगे, एक बार तो ये यूज़ करके देखेंगे, एक बार ये यूज़ करके देखेंगे। अब देखिए इनको हम कैसे लागू करेंगे, ये देखिए
अब हम ये ढाई घंटे, ये ढाई घंटे लेके चलते हैं। ढाई घंटे का मतलब कितना होता है दोस्तों, हम यहाँ पे लिख लेते हैं two point five multiply by nine कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा। जब हम ढाई को नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास क्या आ जाएगा, साढ़े बाईस किलोमीटर आ जाएगा। अब दूसरा जो दस है इसको यूज़ करके देखते हैं, दस गुना में अब दोबारा से फिर इसमें ढाई घंटे करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों को जब हम प्लस करते तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास साढ़े सैंतालीस किलोमीटर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप थोड़ा सा लॉजिक लगा के बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। हाँ, मैं थोड़ा सा मानता हूँ कि डिफ़िकल्ट है, लेकिन आप प्रैक्टिस करेंगे तो यही क्वेश्चन हमारे लिए बिल्कुल आसान हो जाएंगे। अब हम दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला, हाँ ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन भी अभी तक बहुत बार आ चुका है और ये क्वेश्चन अब दोबारा आने स्टार्ट हो गए हैं। पहले क्या था, ये सन दो हज़ार ग्यारह से पहले पहले काफ़ी क्वेश्चन आए हैं। ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है दोस्तों। इस तरह के क्वेश्चन कैसे होते हैं, ये जैसे हमने कोडिंग डिकोडिंग करवाई थी उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है और उस टाइम हम करवाना भूल गए थे, तो अब कर लेते हैं। अब देखिए इसने कहा है कि बैट, बैट को कोई आदमी तेईस लिखता है और कैट को चौबीस लिखता है, तो बॉल को किस तरह से लिखा जाएगा। अब देखिए बैट को तेईस किस तरीके से लिखते हैं। अब देखिए मैंने बताया था बी है वो कितने पे दोस्तों, दो पे है, ए है वो कितने पे, एक पे, टी कितने पे, बीस पे। अब इन तीनों को प्लस कीजिए, ये कितना हो गया हमारे पास, तेईस हो गया। इसी तरीके से कैट है, कैट हम यहाँ पे लिख लेते हैं कैट। अब देखिए कैट सी कितने पे, तीन पे, ए कितने पे, एक पे, टी कितने पे, बीस पे, और ये कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास चौबीस, यानी कि चौबीस हो गया। इसी तरीके से बॉल है, बॉल कितने नंबर पे आएगा दोस्तों, तो बॉल के लिए आप यहाँ पे लिख लीजिए बी ए डबल एल, तो बी कितने पे है, दो पे, ए कितने पे, एक पे, एल कितने पे, बारह पे, और एल दोबारा कितने पे, बारह पे। अब इन सभी को प्लस कीजिए, प्लस करने पे क्या होगा दोस्तों, बारह बारह दूनी चौबीस, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, ये कितना आ गया, ट्वेंटी सेवन यहाँ पे आ गया। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और ऐसे ही ये हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आप करके देखना, बिल्कुल आसान है, बिल्कुल आसान है, ये करके देखना। और इसके अलावा जैसे हाँ एक ये क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन भी पहले आया है, काफ़ी बार आए हैं इस तरह के क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी हमारे लिए करना ज़रूरी है। अब देखिए इसमें इसने क्या कहा है, इन ए सर्टेन कोड सात सौ छियासी को क्या लिखा जाता है, स्टडी वेरी हार्ड। सात सौ छियासी को क्या लिखा जाता है दोस्तों, स्टडी वेरी हार्ड। और नौ सौ अट्ठावन को क्या लिखा जाता है, हार्ड वर्क पेज, ये लिखा जाता है। और छह सौ पैंतालीस को क्या लिखा जाता है, स्टडी एंड वर्क, इस तरीके से इनको लिखा जाता है। तो आगे ये कह रहा है which of the following is the code vary. अब वेरी के लिए क्या शब्द यूज होगा, आठ होगा, छः होगा, सात होगा, या can not be determine, इनमें से क्या होगा। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन कैसे करेंगे, बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। अब देखिए यहाँ पे 786 को स्टडी वेरी हार्ड लिखा जाता है और 958 को हार्ड वर्क पेज लिखा जाता है। अब सबसे पहले इन दोनों के अंदर देखिए 786 और 958 के अंदर क्या चीज़ कॉमन है। यहाँ पे आप 8 देखिए, 8 इसमें भी है और इसमें भी है, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये देखिए कि इनके अंदर स्टडी वेरी हार्ड यहाँ से यहाँ तक और हार्ड वर्क पेज, इन दोनों के अंदर क्या कॉमन चीज़ है, इन दोनों के अंदर आपको क्या लग रहा है। अब देखिए इसके अंदर हार्ड है और इसके अंदर भी हार्ड है। अब इसका मतलब क्या है दोस्तों, जो हार्ड है, हार्ड को हम क्या दे देंगे, मार्क 8 दे देंगे, 8 हम मान लेंगे। अब हम आगे चलते हैं। अब 645 को क्या लिखा जाता है, रुकिए मैं इरेज कर लेता हूँ यहाँ पे, रुकिए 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 रुकिए, हाँ अब देखिए 645 को क्या लिखा जाता है, स्टडी एंड वर्क लिखा जाता है। तो अब देखिए स्टडी एंड वर्क, स्टडी की बात कहाँ पे चल रही है, अब यहाँ यहीं पे चल रही थी, और इसमें देखिए यहाँ पे स्टडी है और इसमें भी स्टडी है, तो इन दोनों में 786 में और 645 में क्या कॉमन है वो चीज़ देखिए। अब देखिए यहाँ पे 6 है और इसमें भी 6 है, तो 6 का मतलब क्या हो गया दोस्तों, स्टडी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिख लेते हैं, ये जो स्टडी है, एक मिनट दोस्तों, ये जो स्टडी है इसको हमने लिख लिया 6, और जो हार्ड है, हार्ड का आया था हमारा यहाँ पे 8, यहाँ पे हमने लिख लिया। अब आगे हम क्या देखते हैं कि ये कह रहा है कि which of the following is the code very, very जो कोड है उसका मतलब क्या होगा। अब देखिए वेरी कहाँ पे है, कौन से सेंटेंस में है, 786 वाले में है, स्टडी वेरी हार्ड। अब देखिए स्टडी का हमने 6 निकाल लिया, हार्ड का हमने 8 निकाल लिया, तो हमारे पास क्या बच गया, वेरी बच गया ओनली। और यहाँ पे कौन सा अक्षर बच गया, यहाँ पे हमारे पास बच गया ओनली 7 बच गया, क्योंकि 8 और 6 का हमने दोनों का कोड निकाल लिया है। तो वेरी का क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे पास 7 इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से इस तरह के क्वेश्चन कर सकते हैं। और मैं आपको बार-बार कह रहा हूं कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है, कोई क्वेश्चन समझ में ना आए, तो प्लीज़ आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए। व्हाट्सएप नंबर हमारा ये है, यहाँ पे आप मैसेज कीजिए, हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। थैंक यू दोस्तों।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net Pro पे। दोस्तों आज हम NTA UGC NET mathematical reasoning के अंदर बात करने वाले हैं। नाव और धारा से रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में हम आज हम बात करने वाले हैं। बोट एंड स्ट्रीम, ये दोस्तों अभी हमारे जो एग्जाम हुए हैं 2020 में, उसमें इससे क्वेश्चन आए हैं, तो ये टॉपिक हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी शिफ्ट ज़्यादा आने लगी है, पहले एक ही शिफ्ट के अंदर एग्जाम होते थे, लेकिन अब क्या है कि बहुत शिफ्ट आती है। तो ugc net ने जो टॉपिक है वो बढ़ा दिया है, हर यूनिट में काफ़ी टॉपिक ऐड कर दिए, तो इसलिए सभी टॉपिक के बारे में हमें बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में नाव और धारा से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और कैसे हमें उनको सोल्व करना, ये सभी हम जानेंगे। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit Study Notes देंगे, न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल 10 यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जानते हैं ना और नाव और धारा के बारे में। देखिए इसके अंदर दो तरह की चीजें होती है। एक तो धारा के साथ में नाव की स्पीड क्या होगी, एक धारा के विपरीत क्या होगी। जैसे नहर, नहर में पानी जा रहा है, एक तो पानी के साथ में हम तैरे तो हम बिल्कुल आसानी से तैर लेंगे, एक उसके विपरीत अगर हम तैरेंगे ना तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हमें होगी। ठीक है, तो नंबर एक पे आता दोस्तों अनुकूल धारा। अनुकूल धारा यानी कि डाउन स्ट्रीम इसको कहते हैं। यदि नाव की चाल और पानी के बहने की चाल एक ही दिशा में हो तो उसे हम क्या कहेंगे, अनुकूल धारा कहेंगे या फिर डाउन स्ट्रीम उसको कहेंगे। आगे दोस्तों हमारे पास प्रतिकूल धारा। प्रतिकूल धारा का मतलब है अपस्ट्रीम। इसका मतलब है यदि नाव की चाल और पानी के बहने की चाल एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो तो उसे ऊर्ध्व प्रवाह या प्रतिकूल धारा उसके हम कहेंगे। ठीक है, ये यानी कि ये उल्टी होगी, एक दूसरे के अपोजिट ये होगी। तो अब हम देखते हैं कि इससे रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और उनको हमें कैसे सोल्व करना है। देखिए इसमें ट्रिक नंबर एक है। ट्रिक नंबर एक के अंदर क्या है, यदि नाव यदि किसी नाव की शांत जल में चाल कितनी है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। शांत जल में मतलब कोई तालाब है, उसके अंदर पानी चल नहीं रहा ना, वो स्थिर है, उसके अंदर अगर पानी जो नाव है उसकी चाल कितनी है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, और धारा की चाल कितनी है, वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो धारा की दिशा में चाल क्या होगी, देखिए धारा की दिशा में नाव की चाल कितनी होगी, एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारी क्या हो जाएगी, नाव की चाल हो जाएगी धारा की दिशा में, यानी कि जहां पे पानी बह रहा है उसी दिशा में नाव की चाल। ठीक है, आगे हम बात करते हैं धारा की विपरीत दिशा में, अपोजिट डायरेक्शन के अंदर क्या चाल होगी उसकी। देखिए नाव की चाल जो है, नाव की चाल क्या होगी, x माइनस में y किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि x क्या होगा हमारा, शांत जल में नाव की चाल x किलोमीटर, और ये y क्या होगी, ये धारा की चाल, यानी कि जो नाव की चाल है उसमें से धारा की चाल को हम माइनस कर देंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, विपरीत दिशा में नाव की चाल हमारा आ जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है वो मैं आपको करवा देता हूँ जिससे आप अच्छे से इसको समझ पाएंगे। शांत जल में एक नाव की गति कितनी है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा का वेग कितना है, 3 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की दिशा में और धारा की विपरीत दिशा में नाव की चाल क्या होगी। बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी है, है ना। देखिए धारा की दिशा में नाव की चाल क्या होगी, 10 प्लस में 3, 10 प्लस में 3 हो जाएगा, 13 घंटे प्रति किलोमीटर हो जाएगा। और विपरीत दिशा में चाल कितनी होगी, 10 माइनस में 3, यानी कि 7 किलोमीटर प्रति प्रति घंटा इसकी चाल हो जाएगी। देखिए कितना इजी है, है ना। ये देखिए हमें बेसिक चीजें हैं, बेसिक चीजों के बारे में हमें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर दो ट्रिक, नंबर दो ट्रिक के अंदर क्या है, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में चाल 1 किलोमीटर प्रति घंटा है, ये देखिए धारा की दिशा में, धारा की दिशा में नाव की चाल कितनी है, 1 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा के विपरीत चाल कितनी है, बी किलोमीटर प्रति घंटा है। तो उस दौरान क्या होगा, यानी कि एक तो हमें धारा के साथ में दे दी ए किलोमीटर, ठीक है, और धारा के विपरीत कितनी दे दी हमें, वी किलोमीटर प्रति घंटा चाल दे दी। अब हमें क्या निकालना है, शांत जल में नाव की चाल कितनी होगी, शांत जल में। तो इसका फॉर्मूला क्या है, धारा की दिशा में प्लस में धारा, धारा के विपरीत दोनों की जो चाल है वो ऐड करेंगे और डिवाइड बाय 2 करेंगे, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, शांत जल में नाव की चाल, ये हमारा आंसर आ जाए, ये हमारा फॉर्मूला है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं हमारे पास धारा का वेग क्या होगा, यानी कि ये तो हमने क्या है, शांत जल में नाव की चाल, अब धारा का वेग हम निकालेंगे, किस स्पीड से पानी चल रहा है उसकी स्पीड हम निकालेंगे। तो ये क्या होगा, ए माइनस में बी, यानी कि धारा की दिशा में चाल माइनस में धारा के विपरीत चाल, ये हम
उसका माइनस करेंगे, ए माइनस में बी करेंगे, अपॉन में टू करेंगे, डिवाइड बाई टू करेंगे, तो ये हमारा आ जाएगा धारा का वेग आ जाएगा। ठीक है, तो ये है। और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, वो हम क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे। एक तैराक की धारा की दिशा में तथा धारा के विपरीत दिशा में चाल कितनी है, 18 किलोमीटर प्रति घंटा और 6 किलोमीटर प्रति घंटा। ये क्या है कि एक तैराक है, वो तैर रहा है, है ना। आप भी तैरे होंगे, किसमें, जोहड़ में तैरे हो या नहर में तैरे हो, किसमें तैरे हो? और जो जो दोस्त जोहड़ में तैरे तैरे है ना, हरियाणा में तो बहुत तैरे होंगे भाई, ठीक है। वो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर ज़रूर लिखना। और नदी में भी बहुत मज़े लिए होंगे आपने, है ना। कोई नहीं, घुमाने ले चलूंगा आपको, अगर आपका ugc net qualify हुआ ना, जोहड़ में डुबकी लगवाऊंगा मैं आपकी। आज तो खैर आप नहीं जाओगे वहाँ पे, आज तो बड़े स्टैंडर्ड हो रहा है, बट पहले हम बहुत जाते थे जोहड़ में, हालांकि गंदा पानी होता था बट फिर भी जाते थे। चलिए वो अलग बात है, हम क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, एक तैराक की धारा की दिशा में चाल कितनी है, उसमें 18 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड, और धारा की विपरीत दिशा में चाल कितनी है, 6 किलोमीटर प्रति घंटा। तैराक की शांत जल में चाल तथा धारा का वेग वेग याद कीजिए। तो इसका क्या होगा, शांत जल में तैराक की चाल क्या होगी, 18 किलोमीटर प्लस में 6 किलोमीटर डिवाइड बाई 2, 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। और धारा का वेग कितना हो गया, 18 माइनस में 6 डिवाइड बाई 2, यानी कि 6 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। ठीक है, तो बिल्कुल आसानी से दोस्तों हम आसानी से याद कर सकते हैं आंसर क्या होगा। ठीक है, आगे हम देखते हैं दोस्तों, यदि किसी नाव की दिशा में चाल x kilometre प्रति घंटा है, ये देखिए, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में चाल कितनी है, x kilometre प्रति घंटा है, धारा के विपरीत दिशा में चाल कितनी है, y kilometre घंटा हो प्रति घंटा हो, तो नाव की औसत चाल क्या होगी, नाव की औसत चाल क्या होगी। मान के चलिए एक नाव है, धारा की दिशा में वो जा रही है x kilometre प्रति घंटा से और वापस आ रही है फिर y kilometre प्रति घंटा से, तो वो अगर हमने ये पूछ लिया जाए कि एवरेज स्पीड क्या होगी, तो बिल्कुल आसान है, two x multiply by y हो जाएगा, टू एक्स वाई हो जाएगा और divide by x plus y. तो ये हमारा ये फॉर्मूला होगा हमारा नाव की औसत चाल का। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है क्या, चलिए कोई नहीं, क्वेश्चन नहीं है तो कोई बात नहीं, आगे हम देख लेंगे इससे जो भी क्वेश्चन होगा। आगे देखिए, आगे और हमारी एक और ट्रिक है, इसके अंदर क्या है, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में टी समय लगता है, ठीक है, यानी कि यानी कि एक नाव है वो धारा की दिशा में चल रही है, ठीक है, चल रही है, तो उसे टी वन समय लगता है, जबकि उसी दूरी को धारा के विपरीत दिशा में तय करने में उसे टी टू टाइम लगता है। आप समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं ना आप क्वेश्चन को, कि अगर कोई नाव धारा की दिशा में चलती है और डिस्टेंस हमें नहीं बताई गई है कि कितनी डिस्टेंस है, बट उसने टाइम बताया है कितना लगेगा टी वन, और धारा के विपरीत दिशा में जाएगी तो उसे कितना टाइम लगेगा, टी टू टाइम लगेगा।
तो नाव तथा धारा की दिशा में निम्नलिखित संबंध होगा। तो क्या संबंध होगा उसके अंदर? अब देखिए, नाव की चाल बटे में धारा की चाल, नाव की चाल, देखिए नाव की चाल बटे में धारा की चाल बराबर में किसके होगा, इक्वल टू किसके होगा, टी वन समय वन जो लगा उसकी दिशा में जो चल जो चल रही है नाव उसमें जो टाइम लगा, प्लस में उसकी विपरीत दिशा में जो टाइम लगा वो, इन दोनों को प्लस में करेंगे, divide by T two minus T one. ये देख लीजिए, आप ध्यान में रख लीजिए इसको कि इन दोनों को प्लस हम करेंगे, ठीक है, टी वन प्लस में टी टू, इन दोनों को प्लस में करेंगे, divide by T two time two जो लगा, यानी कि विपरीत दिशा में जाने पे जो टाइम लगा माइनस में अनुकूल दिशा में जो टाइम लगा वो हम माइनस कर देंगे, तो ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हम करके देखते हैं जिससे आपको अच्छे से ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, है ना जी। वेरी गुड, शाबाश। देखिए, एक नाविक धारा की दिशा में निश्चित दूरी तय करने में चार घंटे का समय लेता है। एक नाविक धारा की दिशा में एक दूरी तय करने में कितना टाइम लेता है? चार घंटे, ठीक है। जबकि उतनी ही दूरी धारा के विपरीत दिशा में तय करने में कितने घंटे लगते हैं? आठ घंटे लगते हैं, क्योंकि काफी तेज पानी आ रहा है, है ना। तो दिशा में चार घंटे लगते हैं, विपरीत दिशा में आठ घंटे लगते हैं। यदि नाविक का वेग शांत जल में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा हो तो धारा की चाल याद कीजिए। धारा की चाल हमें याद करना है, और शांत जल में स्पीड कितनी उसकी? पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है। तो अब हमें क्या निकालना है? धारा की चाल निकालना है, है ना जी। तो चलिए इसका हम आंसर देखने की कोशिश करते हैं। और हमारा फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला क्या था भाई, ये देखिए फॉर्मूला हमारा क्या था, नाव की चाल बटे में धारा की चाल। अब देखिए नाव की चाल क्या है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। ये देखिए नाविक का वेग शांत जल में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। नाव की चाल कितनी होगी, नाविक की चाल पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा बटे में धारा की चाल, धारा की चाल तो यहाँ पे दी नहीं हुई है ना, ये तो हमें क्या है निकालनी है, धारा की चाल हमें निकालनी है, ये हमने बटे में कर दिया। इक्वल टू ये देखिए T one plus T two, T one कितना है चार घंटे प्लस में आठ घंटे, चार जमा आठ ये हो गया। और डिवाइड में क्या था टी टू माइनस में टी वन, यानी कि आठ माइनस में चार करेंगे तो ये हमारे पास चार आ जाएगा, यानी कि बारह बटे चार, ये हमारा क्या आ जाएगा पंद्रह बटे धारा की चाल इक्वल टू बारह बटे में चार। अब देखिए अब जब हम इसको सोल्व करेंगे ना, रेसिप्रो एक दूसरे की तरफ लेके जाएंगे, तो धारा की चाल हमारी क्या आ जाएगी, धारा की चाल क्या आ जाएगी, पंद्रह गुना में बारह, पंद्रह गुना में चार बटे में बारह इक्वल टू फाइव किलोमीटर हमारे पास ये आ जाएगा, ठीक है। अब ये आपको सोल्व करना आता होगा ना, ये तो सोल्व करना आता होगा कि किस तरह से धारा की चाल यहाँ पे आया है। अब इसको हम इस तरह से करते हैं, एक बटे में ये हमारा हो जाएगा, ये मान के चलिए धारा की चाल हो जाएगा धा अरे है ना, यहाँ पे थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम आ रही है, कोई बात नहीं। धारा इक्वल टू में कितना हो जाएगा, बारह बटे में ये कितना हो जाएगा, चार गुना में हमारे पास ये वन बटे में पंद्रह यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा, ठीक है। अब ये हमें ऊपर लेके आना, ऊपर लेके आना ना, ऊपर लेके आएंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी कि पंद्रह और चार जो वो ऊपर चला जाए। ये सर, ये यार नॉर्मल चीज़ें आपने की हुई होगी, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, कई स्टूडेंट को शायद समझ में ना आए कि ये धारा की चाल ये ऐसे कैसे आ गया, ये तो एक बटे में होना था, ठीक है, वो समझाने के लिए मैं आपको कर रहा हूँ। चलिए खैर कोई नहीं, आप सभी को पता होगा ये बातें, फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे से पूछ लेना। और अगला जो हमारा ट्रिक है वो और देखते हैं उसके अंदर क्या है। यदि किसी नाव की धारा की दिशा में डी वन दूरी तय करने तथा धारा की विपरीत दिशा में डी टू दूरी तय करने में एक समान समय लगता है। अब देखिए, अब इन्होंने दो आ, क्या दिया, दो डिस्टेंस दी हुई है, ठीक है। ये कह रहा है कि धारा की दिशा में वो दूरी कितना करता है, डी वन तय करता है, धारा के विपरीत दिशा में डी टू दूरी तय करता है। डिस्टेंस दोनों की अलग अलग है, देख लीजिए डिस्टेंस क्या है, दोनों अलग अलग है, बट जो समय है, जो टाइम है वो एक जैसा लग रहा है, इक्वल टाइम वहां पे लग रहा है। तो नाव तथा धारा की चाल में निम्नलिखित संबंध होगा। तो क्या संबंध होगा उसके अंदर, नाव की चाल क्या होगी, नाव की चाल क्या होगी, डी वन प्लस में D two, D one D two क्या हुआ, ये हमारा डिस्टेंस हो गया, ठीक है, डी वन डी टू और अपॉन में टू टी, टू टी का मतलब क्या है कि दोनों दोनों तरफ में इक्वल टाइम लग रहा है तो उसे दो बार गुना कर देंगे हम, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, नाव की चाल हमारे पास आ जाएगा। इसी तरीके से हमें धारा की चाल निकालनी है, धारा की चाल निकालनी है तो क्या होगा, डी वन माइनस में डी टू अपॉन में टी टू, ये हमारा फॉर्मूला है। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से इसका आंसर निकाल सकते हैं, है ना, बिल्कुल आसान है। ये आप क्वेश्चन, ये आप फॉर्मूला नोट कर लीजिए। और अब लगेंगे आपको प्यारे प्यारे घुसे। अब आपके लिए आ रहा है क्वेश्चन आ रहा है। अब देखें कितने एनडी बनते हो तुम, है ना, कितने शातिर बनते हो। अब इसका आंसर देना आपको, जो आंसर नहीं देगा ना उसको डुबो डुबो के पूछूंगा मैं, पानी के अंदर नहला के पूछूंगा, डुबकियां लगाऊंगा मैं आपकी, बहुत दिन हो गए आपकी कुटाई हुए। देखिए, यदि राम को धारा के विरुद्ध 15 किलोमीटर जाने में तथा धारा की दिशा में 21 किलोमीटर जाने प्रत्येक दशा में 3 घंटे लगते हैं, तो धारा का वेग क्या होगा। ये देखिए, यही क्वेश्चन है हमारा। ये जो फॉर्मूला है ना, इसके अंदर डी वन डी टू, ये जो फॉर्मूला है ये सेम इसके अंदर लगेगा। और इसमें क्या करना है, धारा का वेग हमें निकालना है, यानी कि ये हमें निकालना है, ये आंसर निकालना है हमें, ठीक है। तो यदि राम को धारा के विरुद्ध 15 किलोमीटर जाने में और धारा की दिशा में 21 किलोमीटर जाने में हर बार कितना घंटे लग रहा है? तीन घंटे लग रहे हैं, तो धारा का वेग क्या होगा? बिल्कुल आसान क्वेश्चन है ये। आप सभी दोस्त जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब दीजिए इसका आंसर क्या होगा, और जो देगा उसे तो मैं बोट में बैठा के बहुत ही क्या करेंगे, हम सवारी करेंगे, बहुत मज़े आएंगे, ठीक है। गोवा चलेंगे हम सभी, वहाँ पे मज़े करेंगे। आपको वो उसमें मोटर वाली नाव के अंदर घुमाऊंगा मैं आपको, ठीक है। जो जो आंसर देगा इसका, और जो आंसर नहीं देगा और जिसका गलत होगा उसे डुबकी लगवाऊंगा जोहड़ के अंदर, ठीक है। तब जाके पता चलेगा आपको, तब नानी याद आएगी आपको, नानी के घर ऐसा करते होंगे आप, है ना, या दादा दादा के साथ भैंस भैंसों को पानी पिलाने जाते होंगे तब करते होंगे ऐसा, है ना। तो तुम्हें नाना नानी दादा दादी सब याद दिला दूंगा अगर क्वेश्चन गलत कर दिया तो तुमने अब, ठीक है। तो चलिए जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स के अंदर इसका आंसर दीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे का बटन जरूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सके। हाँ, ए-, एक चीज़ और, आपने हमारी ऐप डाउनलोड की है या नहीं की? हम्म, नहीं की? जल्दी से वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है हमारी ऐप Nimi g net का, उसे भी आप डाउनलोड कर लीजिए। वहां पे आपको सभी Study Notes और Videos मिल जाएंगे, Live Mock Test भी मिलेंगे, बहुत कुछ वहां पे मिलने वाला है। और सबसे जबरदस्त जो चीज मिलने वाली है आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर विद आंसर की, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों आपको मिलने वाले हैं फ्री में। वहां से आप डाउनलोड कीजिए, मजे कीजिए और UGC NET qualify कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you very much, bye bye. दोस्तों आज हम NTA UGC NET mathematical reasoning के अंदर बात करने वाले हैं। नाव और धारा से रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में हम आज हम बात करने वाले हैं। बोट एंड स्ट्रीम, ये दोस्तों अभी हमारे जो एग्जाम हुए हैं 2020 में, उसमें इससे क्वेश्चन आए हैं, तो ये टॉपिक हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी शिफ्ट ज़्यादा आने लगी है, पहले एक ही शिफ्ट के अंदर एग्जाम होते थे, लेकिन अब क्या है कि बहुत शिफ्ट आती है। तो ugc NET ने जो टॉपिक है वो बढ़ा दिया है, हर यूनिट में काफ़ी टॉपिक ऐड कर दिए, तो इसलिए सभी टॉपिक के बारे में हमें बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में नाव और धारा से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और कैसे हमें उनको सोल्व करना, ये सभी हम जानेंगे। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन जानते हैं ना और नाव और धारा के बारे में। देखिए इसके अंदर दो तरह की चीजें होती है। एक तो धारा के साथ में नाव की स्पीड क्या होगी, एक धारा के विपरीत क्या होगी। जैसे नहर, नहर में पानी जा रहा है, एक तो पानी के साथ में हम तैरे तो हम बिल्कुल आसानी से तैर लेंगे। एक उसके विपरीत अगर हम तैरेंगे ना तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हमें होगी, ठीक है। तो नंबर एक पे आता है दोस्तों अनुकूल धारा। अनुकूल धारा यानी कि डाउन स्ट्रीम इसको कहते हैं। यदि नाव की चाल और पानी के बहने की चाल एक ही दिशा में हो तो उसे हम क्या कहेंगे, अनुकूल धारा कहेंगे या फिर डाउन स्ट्रीम उसको कहेंगे। आगे दोस्तों हमारे पास प्रतिकूल धारा। प्रतिकूल धारा का मतलब है अपस्ट्रीम। इसका मतलब है यदि नाव की चाल और पानी के बहने की चाल एक दूसरे के विपरीत दिशा में हो तो उसे ऊर्ध्व प्रवाह या प्रतिकूल धारा उसके हम कहेंगे, ठीक है। ये यानी कि ये उल्टी होगी, एक दूसरे के अपोजिट ये होगी। तो अब हम देखते हैं कि इससे रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और उनको हमें कैसे सोल्व करना है। देखिए इसमें ट्रिक नंबर एक है। ट्रिक नंबर एक के अंदर क्या है, यदि नाव, यदि किसी नाव की शांत जल में चाल कितनी है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। शांत जल में मतलब कोई तालाब है, उसके अंदर पानी चल नहीं रहा ना, वो स्थिर है, उसके अंदर अगर पानी जो नाव है उसकी चाल कितनी है, एक्स किलोमीटर प्रति घंटा है, और धारा की चाल कितनी है, वाई किलोमीटर प्रति घंटा है। तो धारा की दिशा में चाल क्या होगी, देखिए धारा की दिशा में नाव की चाल कितनी होगी, एक्स प्लस वाई किलोमीटर प्रति घंटा। ये हमारी क्या हो जाएगी, नाव की चाल हो जाएगी धारा की दिशा में, यानी कि जहां पे पानी बह रहा है उसी दिशा में नाव की चाल, ठीक है। आगे हम बात करते हैं धारा की विपरीत दिशा में अपोजिट डायरेक्शन के अंदर क्या चाल होगी उसकी। देखिए नाव की चाल जो है, नाव की चाल क्या होगी, x माइनस में y किलोमीटर प्रति घंटा, यानी कि x क्या होगा हमारा, शांत जल में नाव की चाल x किलोमीटर, और ये y क्या होगी, ये धारा की चाल, यानी कि जो नाव की चाल है उसमें से धारा की चाल को हम माइनस कर देंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, विपरीत दिशा में नाव की चाल हमारा आ जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है वो मैं आपको करवा देता हूँ जिससे आप अच्छे से इसको समझ पाएंगे। शांत जल में एक नाव की गति कितनी है, 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा का वेग कितना है, 3 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा की दिशा में और धारा के विपरीत दिशा में नाव की चाल क्या होगी। बिल्कुल आसान है, बिल्कुल इजी है, है ना। देखिए धारा की दिशा में नाव की चाल क्या होगी, 10 प्लस में 3, 10 प्लस में 3 हो जाएगा, 13 घंटे प्रति किलोमीटर हो जाएगा। और विपरीत दिशा में चाल कितनी होगी, 10 माइनस में 3, यानी कि 7 किलोमीटर प्रति, प्रति घंटा इसकी चाल हो जाएगी। देखिए कितना इजी है, है ना। ये देखिए हमें बेसिक चीजें हैं, बेसिक चीजों के बारे में हमें पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। नंबर दो ट्रिक, नंबर दो ट्रिक के अंदर क्या है, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में चाल 1 किलोमीटर प्रति घंटा है, ये देखिए धारा की दिशा में, धारा की दिशा में नाव की चाल कितनी है, 1 किलोमीटर प्रति घंटा है। धारा के विपरीत चाल कितनी है, बी किलोमीटर प्रति घंटा है। तो उस दौरान क्या होगा, यानी कि एक तो हमें धारा के साथ में दे दी ए किलोमीटर ठीक है, और धारा के विपरीत कितनी दे दी हमें, वी किलोमीटर प्रति घंटा चाल दे दी। अब हमें क्या निकालना है, शांत जल में नाव की चाल कितनी होगी, शांत जल में। तो इसका फॉर्मूला क्या है, धारा की दिशा में प्लस में धारा, धारा के विपरीत दोनों की जो चाल है वो ऐड करेंगे और डिवाइड बाय टू करेंगे, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, शांत जल में नाव की चाल, ये हमारा आंसर आ जाए, ये हमारा फॉर्मूला है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं हमारे पास धारा का वेग क्या होगा, यानी कि ये तो हमने क्या है शांत जल में नाव की चाल, अब धारा का वेग हम निकालेंगे, किस स्पीड से पानी चल रहा है उसकी स्पीड हम निकालेंगे। तो ये क्या होगा, ए माइनस में बी, यानी कि धारा की दिशा में चाल माइनस में धारा के विपरीत चाल, ये हम उसका माइनस करेंगे, ए माइनस में बी करेंगे, अपॉन में टू करेंगे, डिवाइड बाई टू करेंगे, तो ये हमारा आ जाएगा धारा का वेग आ जाएगा। ठीक है, तो ये है। और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, वो हम क्वेश्चन देख लेते हैं जिससे आप अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे। एक तैराक की धारा की दिशा में तथा धारा के विपरीत दिशा में चाल कितनी है, 18 किलोमीटर प्रति घंटा और 6 किलोमीटर प्रति घंटा। ये क्या है कि एक तैराक है, वो तैर रहा है, है ना, आप भी तैरे होंगे, किसमें जोड़ में तैरे हो या नहर में तैरे हो, किसमें तैरे हो? और जो जो दोस्त जोड़ में तैरे तैरे है ना, हरियाणा में तो बहुत तैरे होंगे भाई, ठीक है, वो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर जरूर लिखना। और नदी में भी बहुत मजे लिए होंगे आपने, है ना। कोई नहीं, घुमाने ले चलूंगा आपको, अगर आपका ugc net qualify हुआ ना, जोहड़ में डुबकी लगवाऊंगा मैं आपकी। आज तो खैर आप नहीं जाओगे वहां पे, आज तो बड़े स्टैंडर्ड हो रहा है, बट पहले हम बहुत जाते थे जोहड़ में, हालांकि गंदा पानी होता था बट फिर भी जाते थे। चलिए वो अलग बात है, हम क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, एक तैराक की धारा की दिशा में चाल कितनी है, उसमें 18 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड, और धारा की विपरीत दिशा में चाल कितनी है, 6 किलोमीटर प्रति घंटा। तैराक की शांत जल में चाल तथा धारा का वेग वेग याद कीजिए। तो इसका क्या होगा, शांत जल में तैराक की चाल क्या होगी, 18 किलोमीटर प्लस में 6 किलोमीटर डिवाइड बाय 2, 12 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। और धारा का वेग कितना हो गया, 18 माइनस में 6 डिवाइड बाय 2, यानी कि 6 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। ठीक है, तो बिल्कुल आसानी से दोस्तों हम आसानी से याद कर सकते हैं आंसर क्या होगा। ठीक है, आगे हम देखते हैं दोस्तों, यदि किसी नाव की दिशा में चाल x kilometre प्रति घंटा है, ये देखिए, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में चाल कितनी है, x kilometre प्रति घंटा है, धारा के विपरीत दिशा में चाल कितनी है, y kilometre घंटा हो प्रति घंटा हो, तो नाव की औसत चाल क्या होगी, नाव की औसत चाल क्या होगी। मान के चलिए एक नाव है, धारा की दिशा में वो जा रही है x kilometre प्रति घंटा से और वापस आ रही है फिर y kilometre प्रति घंटा से, तो वो अगर हमने ये पूछ लिया जाए कि एवरेज स्पीड क्या होगी, तो बिल्कुल आसान है, टू एक्स मल्टीप्लाई बाय वाई हो जाएगा, टू एक्स वाई हो जाएगा और divide by x plus y, तो ये हमारा ये फॉर्मूला होगा हमारा नाव की औसत चाल का।
अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है क्या? चलिए कोई नहीं, क्वेश्चन नहीं है तो कोई बात नहीं, आगे हम देख लेंगे इससे जो भी क्वेश्चन होगा। आगे देखिए, आगे और हमारी एक और ट्रिक है, इसके अंदर क्या है, यदि किसी नाव की धारा की दिशा में एक निश्चित दूरी तय करने में टी समय लगता है, ठीक है, यानी कि यानी कि एक नाव है वो धारा की दिशा में चल रही है, ठीक है, चल रही है, तो उसे टी वन समय लगता है, जबकि उसी दूरी को धारा के विपरीत दिशा में तय करने में उसे टी टू टाइम लगता है। आप समझ रहे हैं ना, समझ रहे हैं ना आप क्वेश्चन को, कि अगर कोई नाव धारा की दिशा में चलती है और डिस्टेंस हमें नहीं बताई गई है कि कितनी डिस्टेंस है, बट उसने टाइम बताया है कितना लगेगा टी वन, और धारा के विपरीत दिशा में जाएगी तो उसे कितना टाइम लगेगा, टी टू टाइम लगेगा। तो नाव तथा धारा की दिशा में निम्नलिखित संबंध होगा, तो क्या संबंध होगा उसके अंदर? अब देखिए, नाव की चाल बटे में धारा की चाल, नाव की चाल, देखिए नाव की चाल बटे में धारा की चाल बराबर में किसके होगा, इक्वल टू किसके होगा, टी वन समय वन जो लगा उसकी दिशा में जो चल जो चल रही है नाव उसमें जो टाइम लगा, प्लस में उसकी विपरीत दिशा में जो टाइम लगा वो, इन दोनों को प्लस में करेंगे, divide by T two minus T one. ये देख लीजिए, आप ध्यान में रख लीजिए इसको कि इन दोनों को प्लस हम करेंगे, ठीक है, टी वन प्लस में टी टू, इन दोनों को प्लस में करेंगे, divide by T two time two जो लगा, यानी कि विपरीत दिशा में जाने पे जो टाइम लगा माइनस में अनुकूल दिशा में जो टाइम लगा वो हम माइनस कर देंगे, तो ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा। अब देखिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन हम करके देखते हैं जिससे आपको अच्छे से ये क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, है ना जी, वेरी गुड, शाबाश। देखिए, एक नाविक धारा की दिशा में निश्चित दूरी तय करने में चार घंटे का समय लेता है। एक नाविक धारा की दिशा में एक दूरी तय करने में कितना टाइम लेता है, चार घंटे, ठीक है, जबकि उतनी ही दूरी धारा के विपरीत दिशा में तय करने में कितने घंटे लगते हैं, आठ घंटे लगते हैं, क्योंकि काफी तेज पानी आ रहा है, है ना। तो दिशा में चार घंटे लगते हैं, विपरीत दिशा में आठ घंटे लगते हैं। यदि नाविक का वेग शांत जल में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा हो तो धारा की चाल याद कीजिए। धारा की चाल हमें याद करना है, और शांत जल में स्पीड कितनी उसकी, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है। तो अब हमें क्या निकालना है, धारा की चाल निकालना है, है ना जी। तो चलिए इसका हम आंसर देखने की कोशिश करते हैं। और हमारा फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला क्या था भाई, ये देखिए फॉर्मूला हमारा क्या था, नाव की चाल बटे में धारा की चाल। अब देखिए नाव की चाल क्या है, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। ये देखिए नाविक का वेग शांत जल में पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। नाव की चाल कितनी होगी, नाविक की चाल पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा बटे में धारा की चाल
धारा की चाल तो यहाँ पे दी नहीं हुई है ना, ये तो हमें क्या है निकालनी है, धारा की चाल हमें निकालनी है, ये हमने बटे में कर दिया। इक्वल टू ये देखिए T one plus T two, T one कितना है चार घंटे प्लस में आठ घंटे, चार जमा आठ ये हो गया। और डिवाइड में क्या था टी टू माइनस में टी वन, यानी कि आठ माइनस में चार करेंगे तो ये हमारे पास चार आ जाएगा, यानी कि बारह बटे चार। ये हमारा क्या आ जाएगा पंद्रह बटे धारा की चाल इक्वल टू बारह बटे में चार। अब देखिए, अब जब हम इसको सोल्व करेंगे ना, रेसिप्रो एक दूसरे की तरफ लेके जाएंगे, तो धारा की चाल हमारी क्या आ जाएगी, धारा की चाल क्या आ जाएगी पंद्रह गुना में बारह, पंद्रह गुना में चार बटे में बारह इक्वल टू फाइव किलोमीटर हमारे पास ये आ जाएगा। ठीक है, अब ये आपको सोल्व करना आता होगा ना, ये तो सोल्व करना आता होगा कि किस तरह से धारा की चाल यहाँ पे आया है। अब इसको हम इस तरह से करते हैं, एक बटे में ये हमारा हो जाएगा, ये मान के चलिए धारा की चाल हो जाएगा धारा है ना, यहाँ पे थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम आ रही है, कोई बात नहीं। धारा इक्वल टू में कितना हो जाएगा बारह बटे में ये कितना हो जाएगा चार गुना में हमारे पास ये वन बटे में पंद्रह यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा। ठीक है, अब ये हमें ऊपर लेके आना, ऊपर लेके आना ना, ऊपर लेके आएंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, यानी कि पंद्रह और चार जो वो ऊपर चला जाए। ये सर, ये यार नॉर्मल चीज़ें आपने की हुई होगी, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, कई स्टूडेंट को शायद समझ में ना आए कि ये धारा की चाल ये ऐसे कैसे आ गया, ये तो एक बटे में होना था। ठीक है, वो समझाने के लिए मैं आपको कर रहा हूँ। चलिए खैर कोई नहीं, आप सभी को पता होगा ये बातें, फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आए तो आप मेरे से पूछ लेना। और अगला जो हमारा ट्रिक है वो और देखते हैं उसके अंदर क्या है। यदि किसी नाव की धारा की दिशा में डी वन दूरी तय करने तथा धारा की विपरीत दिशा में डी टू दूरी तय करने में एक समान समय लगता है। अब देखिए, अब इन्होंने दो आ, क्या दिया, दो डिस्टेंस दी हुई है। ठीक है, ये कह रहा है कि धारा की दिशा में वो दूरी कितना करता है, डी वन तय करता है, धारा के विपरीत दिशा में डी टू दूरी तय करता है। डिस्टेंस दोनों की अलग अलग है, देख लीजिए डिस्टेंस क्या है दोनों अलग अलग है, बट जो समय है, जो टाइम है वो एक जैसा लग रहा है, इक्वल टाइम वहां पे लग रहा है। तो नाव तथा धारा की चाल में निम्नलिखित संबंध होगा। तो क्या संबंध होगा उसके अंदर, नाव की चाल क्या होगी, नाव की चाल क्या होगी, डी वन प्लस में D two, D one D two क्या हुआ, ये हमारा डिस्टेंस हो गया। ठीक है, डी वन डी टू और अपॉन में टू टी, टू टी का मतलब क्या है कि दोनों दोनों तरफ में इक्वल टाइम लग रहा है तो उसे दो बार गुना कर देंगे हम, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, नाव की चाल हमारे पास आ जाएगा। इसी तरीके से हमें धारा की चाल निकालनी है, धारा की चाल निकालनी है तो क्या होगा, डी वन माइनस में डी टू अपॉन में टी टू, ये हमारा फॉर्मूला है। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से इसका आंसर निकाल सकते हैं, है ना।
बिल्कुल आसान है ये, आप क्वेश्चन, ये आप फॉर्मूला नोट कर लीजिए। और अब लगेंगे आपको प्यारे प्यारे घुसे। अब आपके लिए आ रहा है क्वेश्चन आ रहा है। अब देखें कितने एनडी बनते हो तुम, है ना, कितने शातिर बनते हो। अब इसका आंसर देना आपको, जो आंसर नहीं देगा ना उसको डुबो डुबो के पूछूंगा मैं, पानी के अंदर नहला के पूछूंगा, डुबकियां लगाऊंगा मैं आपकी, बहुत दिन हो गए आपकी कुटाई हुए। देखिए, यदि राम को धारा के विरुद्ध 15 किलोमीटर जाने में तथा धारा की दिशा में 21 किलोमीटर जाने प्रत्येक दशा में 3 घंटे लगते हैं, तो धारा का वेग क्या होगा? ये देखिए, यही क्वेश्चन है हमारा। ये जो फॉर्मूला है ना, इसके अंदर डी वन डी टू, ये जो फॉर्मूला है ये सेम इसके अंदर लगेगा। और इसमें क्या करना है, धारा का वेग हमें निकालना है, यानी कि ये हमें निकालना है, ये आंसर निकालना है हमें, ठीक है। तो यदि राम को धारा के विरुद्ध 15 किलोमीटर जाने में और धारा की दिशा में 21 किलोमीटर जाने में हर बार कितना घंटे लग रहा है, 3 घंटे लग रहे हैं, तो धारा का वेग क्या होगा? बिल्कुल आसान क्वेश्चन है ये। आप सभी दोस्त जल्दी से कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब दीजिए इसका आंसर क्या होगा। और जो देगा उसे तो मैं बोट में बैठा के बहुत ही क्या करेंगे, हम सवारी करेंगे, बहुत मज़े आएंगे, ठीक है। गोवा चलेंगे हम सभी, वहाँ पे मज़े करेंगे। आपको वो उसमें मोटर वाली नाव के अंदर घुमाऊंगा मैं आपको, ठीक है। जो जो आंसर देगा इसका, और जो आंसर नहीं देगा और जिसका गलत होगा उसे डुबकी लगवाऊंगा जोहड़ के अंदर, ठीक है। तब जाके पता चलेगा आपको, तब नानी याद आएगी आपको, नानी के घर ऐसा करते होंगे आप, है ना, या दादा दादा के साथ भैंस भैंसों को पानी पिलाने जाते होंगे तब करते होंगे ऐसा, है ना। तो तुम्हें नाना नानी दादा दादी सब याद दिला दूंगा अगर क्वेश्चन गलत कर दिया तो तुमने अब, ठीक है। तो चलिए जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स के अंदर इसका आंसर दीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे का बटन जरूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सके। हाँ, ए-, एक चीज़ और, आपने हमारी ऐप डाउनलोड की है या नहीं की? हम्म, नहीं की? जल्दी से वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है हमारी ऐप Nimi g net का, उसे भी आप डाउनलोड कर लीजिए। वहां पे आपको सभी Study Notes और Videos मिल जाएंगे, Live Mock Test भी मिलेंगे, बहुत कुछ वहां पे मिलने वाला है। और सबसे जबरदस्त जो चीज मिलने वाली है आपको 2012 से लेके 2020 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर विद आंसर की, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड दोनों आपको मिलने वाले हैं फ्री में। वहां से आप डाउनलोड कीजिए, मजे कीजिए और UGC NET qualify कीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you very much, bye bye.